प्रदेश विधानसभा में 12 जून को होने वाले एक दिवसीय बाल सत्र के लिए सुंदरनगर की जानवी का मुख्यमंत्री के रूप में चयन हुआ है। इस बाल सत्र में 17 साल से कम आयु के अड़सठ बच्चे भाग ले रहे हैं। ये बच्चे हिमाचल प्रदेश शिक्षा विभाग और फ्यूचर सोसाइटी ऑफ इंडिया के तत्वावधान में तीन माह तक चले बच्चों की सरकार कैसी हो अभियान के तहत चुने गए हैं। विधानसभा अध्यक्ष कुलदीप सिंह पठानिया ने बताया कि बाल सत्र के लिए अड़सठ में से तिरसठ बच्चे हिमाचल से चुने गए हैं, जबकि पाँच बच्चे अन्य राज्यों के हैं। उन्होंने बताया कि बच्चों के मनोबल को बढ़ाने के लिए देश के उज्जवल लोकतांत्रिक भविष्य की नींव रखने के लिए बाल सत्र का आयोजन किया जा रहा है। सत्र के लिए चालीस लड़कियों व अट्ठाईस लड़कों का चयन हुआ है।
1108 बच्चों को ये फ्यूचर सोसाइटी जो है एनजीओ और इन्होंने जो जजेस जिसमें जर्नलिस्ट हैं पॉलिटिशियंस हैं और ब्यूरोक्रेट्स हैं ऐसे जो बहुत ही जो मैच्योर कम्युनिटी के जो सदस्य थे उनके द्वारा इनका चयन हुआ है और अब ये 1108 बच्चों में से अड़सठ बच्चे चयन हुए। खुशी की बात यह है कि इन अड़सठ बच्चों में पैंसठ हिमाचल प्रदेश से हैं। 63 63 हिमाचल प्रदेश से हैं और वो 43 विधानसभा चुनाव क्षेत्रों से हैं और पाँच बच्चे जो हैं अन्य राज्यों से जो है इसमें सिलेक्ट हुए हैं। और मेरी पिछली प्रेस वार्ता में जैसे मैंने कहा था कि अड़सठ जो बाल विधायक है उनका चयन तो हो गया, अब बाल सरकार बननी है तो बाल सरकार का भी चयन जो है इसी डिजिटल बाल मेला के माध्यम से और बच्चों की राय से और उन सब पार्टिसिपेंट्स की राय से और जो सेशंस हुए उसमें जो पॉलिटिशियंस और जनरल जिन लोगों ने उसमें पार्टिसिपेट किया उन सब की राय से आपको ये खुशी होगी कि सुंदरनगर से हमारी बेटी जो है एक जो senior secondary school model school Sundernagar में पढ़ती है, जानवी, एक जानवी है एक जानवी, ये मुख्यमंत्री के लिए चयनित हुई हैं।
बाल सत्र में सुंदरनगर के वरिष्ठ माध्यमिक मॉडल स्कूल की दसवीं कक्षा की जानवी मुख्यमंत्री की भूमिका में नजर आएँगी। जानवी ने कहा कि राजनीति में पढ़े लिखे लोग आने चाहिए ताकि देश व प्रदेश को ईमानदारी से आगे बढ़ाया जा सके।
जो भी मैं मंत्री बनाती हूँ वह उनके अनुभव व क्वालिफिकेशंस के आधार पर हो। इसी के साथ मैं ये मुख्यमंत्री होने के रूप में जितने भी सरकारी विभाग हैं उनमें समन्वय स्थापित करके आम जनता की मूलभूत समस्याएँ हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा शिक्षा और स्वास्थ्य है, जितने भी हमारे पास उपलब्ध संसाधन हैं उनके उनमें उनके द्वारा मैं उनमें थोड़ी और प्रोसेस थोड़ा और मतलब उनमें और चीज़ें ऐड करके उनको और बेटर बनाकर उनको लागू करूँगी, जिससे कि हमारी ये जो प्रॉब्लम्स है ये सॉल्व हो पाए और अच्छे से।
बाल सत्र में राज्यसभा के उपसभापति हरवंश नारायण सिंह विशेष अतिथि के रूप में शामिल होंगे, जबकि मुख्यमंत्री व उप मुख्यमंत्री और नेता प्रतिपक्ष सहित अन्य गणमान्य लोग भी मौजूद रहेंगे।